Exercise 1.3 10th class math real numbers. ये एक्सरसाइज करने से पहले हम ये थ्योरम को अच्छी तरह समझ लिए। THEOREM 1.3 लो क्या है ये थ्योरम देखें। ये कह रहा है let P be a prime number. Prime number आपको पता ही है जिसके केवल दो फैक्टर्स होते हैं वो नंबर जैसे 2 3 5 7 11 13 etcetera. If P divides a square then P divides a, तो P फिर a को भी डिवाइड करेगी। अगर P a square को डिवाइड करता है तो P a को भी डिवाइड करेगी। इसका क्या मतलब है? Where a is a positive integer, ये कोई पॉजिटिव इंटीजर हो सकता है। जैसे 3 is a prime number, 3 36 को डिवाइड कर रहा है, तो अब इसका ए सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है ना, तो सिक्स स्क्वायर बन गया, इसका मतलब थ्री आल्सो डिवाइड्स सिक्स, ये इसका मीनिंग है। फिर एक बार एक और एग्जांपल देख लो, जैसे five is a prime number, five divide six hundred twenty five, आपको पता ही है ये डिवाइड करता है पाँच एक सौ पच्चीस। ऐसे ही थर्टी सिक्स भी डिवाइड, तेरह बारह छत्तीस आपको पता है। ऐसे ही फाइव सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को डिवाइड कर रहा है। अब फाइव पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस, पच्चीस स्क्वायर लिख लो, फाइव डिवाइड्स ट्वेंटी फाइव स्क्वायर, ये ट्वेंटी ये फाइव स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है ये तो हमें पता है, तो फाइव आल्सो डिवाइड्स ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव को भी डिवाइड करेगा। कहने का मतलब ये अगर कोई नंबर है जो स्क्वायर को, उस नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करता है, अगर पी ए स्क्वायर को डिवाइड करता है तो पी ए को भी डिवाइड करेगा। लो जी एग्जांपल से आपको बता दिया। आगे इसमें CO-PRIME NUMBERS आएंगे। The numbers having one as a common factor, वो नंबर जिनका वन कॉमन फैक्टर हो उसको CO-PRIME NUMBERS कहते हैं। ऐसे भी कह सकते हैं जिनका एच सी एफ वन हो। जितना for example factors of three, तीन के फैक्टर वन थ्री है, फाइव के फैक्टर वन फाइव है। अब इनका कॉमन फैक्टर केवल एक ही है, कहने का मतलब इसका एच सी एफ कितना आएगा एक। तो ये इनको क्या कहते हैं, these are co prime numbers, three and five are co prime numbers. ऐसे और बहुत एग्जांपल्स हैं हमारे को पास, seven eleven seven sixteen four fifteen are etcetera are co prime numbers, ये एग्जांपल्स हैं। और भी एग्जांपल्स हो सकती हैं। Exercise 1.3 question number 1, prove that square root 5 is irrational number. ये इसे हम प्रूव करेंगे बाय मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन से। कैसे देखो क्या मेथड है, हम पहले किसी इसे गलत सपोज कर लेंगे और इसका रिजल्ट जो प्रूव करेंगे वो भी गलत ही आएगा, तो फिर हम कंक्लूजन निकालेंगे।
Let us suppose, let us assume that भी लिख सकते हो, let us suppose that square root five is rational number. जहाँ इरेशनल लिखा हमने क्या मान लिया, rational number. We can write फिर रैशनल नंबर को किस कैसे फॉर्म में लिख सकते हैं, ए बटा बी की, पी बटा क्यू की फॉर्म भी लिख सकते हो आप, where a and b are integers और बी नॉट इक्वल टू जीरो, ये रैशनल नंबर की डेफिनेशन है। A and b are co prime, इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। आप बी को दूसरी तरफ ले जाओ, ये बन गया b square root five is equal to a. अब स्केयरिंग बोथ साइड, दोनों को स्केयर कर दो, ये क्या बन गया b square five is equal to a square. इसको फाइव आगे लिख सकते हैं हम, आगे पीछे करके लिख सकते हैं मल्टीप्लिकेशन में, five b square is equal to a square बन गया। Therefore a square is divisible by five, यह मतलब ए स्क्वायर क्या है, फाइव से डिवाइड होता है। Then also a, a is also divisible by five, जैसे मैंने पिछली थ्योरम में आपको समझाया है पहले ही, 1.3 थ्योरम, तो ए बी फाइव को डिवाइड करेगा। इसका मतलब है अगर हम ये जहाँ बात एक समझने वाली है, और जो इधर फाइव फैक्टर आ रहा है बी स्क्वायर, इसमें फाइव फैक्टर ही होगा ना, इसका मतलब ये जो नंबर इधर बनेगा वो फाइव से डिवाइड हो रहा है, क्योंकि जहाँ फाइव फैक्टर है तो इधर भी फाइव फैक्टर आना है। कहने का मतलब ये नंबर भी फाइव से डिवाइड होगा ही होगा, तभी ये दोनों इक्वल होंगे। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैंने बी ले लिया under root twenty, square root twenty, a ten ले लिया। अब मैंने इसको ही लिख रहा है फाइव स्क्वायर रूट ट्वेंटी का स्क्वायर किसके बराबर आ गया, टेन का स्क्वायर के बराबर, ये दोनों साइडें बराबर होगी। अगर लेफ्ट हैंड साइड देखो, आप देख रहे हैं अभी फाइव से डिविजिबल होगी क्योंकि इसमें फाइव आ रहा है, तो राइट हैंड साइड भी फाइव से डिविजिबल होगी। चेक कर लो बेशक। अब पाँच बीस पंजा सौ होता है, क्योंकि फाइव डिवाइड टेन स्क्वायर तो फाइव हंड्रेड बनता है ना, टेन स्क्वायर को डिवाइड करो तो फाइव टेन को भी डिवाइड करेगा। ये तो मतलब दोनों साइडें ही फाइव से डिवाइड होगी, फाइव दोनों साइडों में फाइव फैक्टर होगा। जो इधर है तो इधर भी फाइव फैक्टर होगा ही होगा, ये बात है, तभी जा ये बात हम लिखते हैं। Therefore a is a square is divisible by five. इसका मतलब अगर फाइव फैक्टर इधर है तो इधर भी होगा ही होगा, इसमें भी, इसमें भी फाइव फैक्टर आएगा ही आएगा। होना ए है, ए को हम फाइव आ रहा है तो इसको क्या लिख सकते हैं, फाइव सी, फाइव का फैक्टर लिख सकते हैं, फाइव गुना सी, सी क्या है, सी मल्टीपल है। हुण इत्थे जेह्ड़ा ए, ए, ए कौन सी कैसी वैल्यू हो सकती है, फाइव भी हो सकता कल्ला, टेन भी हो सकता है, मुझे नहीं पता, फिफ्टीन हो सकता है, twenty, twenty five, thirty, thirty five, कुछ भी हो सकता है। अगर मैं इसको फाइव से फैक्टर बनाऊँ, फाइव थे सी वन भी हो सकता है, फाइव जा फाइव टू या टेन, फाइव थ्री या टेन, इसका मतलब सी की value one two three four five six seven so on हो सकती है, मुझे नहीं पता, इसलिए मैंने जहाँ सी लगा दिया फॉर सम इंटीजर सी। तो ए किसके बराबर है, फाइव सी के बराबर बन गया। ਹੁਣ ਜੇ substituting the value of a in one, a a की वैल्यू हमने जहाँ पुट कर देनी है, तो जे क्या कितना बन गया, ए फाइव सी है ना, तो फाइव सी का होल स्क्वायर, इसको सॉल्व करो, ट्वेंटी फाइव सी स्क्वायर बन गया। अब फाइव है जे नीचे आ जाएगा, कट दो five c square, b square आ गया फाइव सी स्क्वायर बराबर। This means that b square is also divisible by five, ये तो मतलब बी स्क्वायर भी जड़ा वो पाँच नाल डिवाइड हो रहा है, पाँच इसका फैक्टर है, so b is also divisible by five. जे बी स्क्वायर फाइव से डिवाइड होगा तो बी भी पाँच से डिवाइड होगा, जे हमने THEOREM 1.3 में किया है। Therefore a and b have at least five as a common factor. A और बी में क्या कॉमन फैक्टर आ गया, दोनों में ए और बी में फाइव कॉमन फैक्टर आ गया। But this contradicts the fact that a and b are co-prime. पर हम क्या मान के चले थे जहां a and b are co-prime numbers, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन होगी, गलत साबित हो गया ये तो रिजल्ट हमारा। Hence our supposition, असी क्या मान के चले कि that under root five is rational. Hence our supposition that square root five is rational is wrong. इत्थे लिख लेना है that under root five is rational number is wrong. So we conclude square root five is irrational number.